दोस्तों दूद का सेवन हर रूप में होता है लापकारी इसे पॉस्ट्रिक आहार का गया है पून आहार का हला ऐसे में यदि दूद ठंडा हो या गर्म दोनों ही रूप में आपको लाप पहुचाता है पर आज हम बात करेंगे गरम दूद के सेवन की, कि किस प्रकार से गरम दूद आप की शरीर की रक्षा करता है और आपके सरीर का विकास करता है सबसे पहले आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पृत्वा वीडियोज में दोस्तों गरम दूद के सेवन से आपकी body relax हो जाती है, muscles relax हो जाती है जिसों आपको नीद अच्छी आती है पूरे दिन की ठकान के बाद यदि आप रात्र में गरम दूद का सेवन करके सोते हैं तो यह आपके लिए बेहर लागकारी होता है जिन व्यक्तियों को gas की समस्या है उन्हें ठंडे दूद का सेवन करना चाहिए वरना acidity की समस्या बढ़ जाती है लेकिन यदि आपको ऐसी समस्या नहीं है तो आप गरम दूद का सेवन करें यह आपके लिए बेहर लागकारी होगा आपना बड़ा हुआ वजन यदि आप कंट्रोल करना चाहते हैं तो भी आप दूद का इस्तमाल कर सकते हैं गरम दूद के सेवन से आपके शरीर में बहुत सारे विटामिन और मिल्रस भी मिलते हैं जिससे हड्या मजबूत होती हैं यह कैल्शियम की कमी को पूर्ण करता है साथ ही विटामिन D की कमी को भी पूर्ण करता है यदि आपको कोलेस्ट्रॉल के समस्या है तो दूद का सेवन लागकारी है बसरते आपको दूद में से मलाई को हटा देना है वनना यह आपके कुलिस्टरॉल को बढ़ा भी सकता है रात में पिया हुआ दूद दिन में या सुबा पिये हुए दूद के पिक्षा अधिकलाबकारी होता है यह पूल रूप से सरीर में लगता है और भोजन के बाद पिया गया दूद शरीर के और अधिकलाबकारी होता है क्योंकि खाली पेट दूद को नहीं पीना चाहिए लाब के बजाए इससे आपको हानी भी मिल सकती है साथी यह आपके डाइजेसन को सुधारता है और पेट को साफ करता है बहुत से लोग दोस्तों ऐसे होते हैं जिनका दूद पीते ही पेट साफ हो जाता है ऐसे में यदि आप दूद का निमित रोप से सेवन करते हैं तो आपको पाचल संबंदी कोई भी रोग नहीं होने पाते हैं यह आपकी इमनिटी को तो बढ़ाता है ही है साथ ही यदि आप इसमें चुटकी बर हल्दी का इस्तमाल कर ले तो यह आपके जॉइंट स्पेन को भी खत्म कर देगा गरंदूत के सेवन से आपको सर्दी जुकाम नहीं होने पाता साथ ही यह आपके शरीव की पूर रूप से रक्षा करता है तो दोस्तों यदि आप हमारे इस जानकारी से संतुष्ट हुए हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल न भुलें थैंक्स फॉर वाचिंग